हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल Drishya's Online Gurukul में। तो आपको जैसा पता है कि केवीएस का एग्ज़ाम चल रहा है, तो ये जो हमारा वीडियो है जो केवीएस का एग्ज़ाम चल रहा है उसी के बारे में होने वाला है, क्योंकि दो दिन तो आपका ये एग्ज़ाम हो ही चुका है। तो इसे हमने ये जो वीडियो है इसमें हम विश्लेषण बताएंगे, कुछ ऐसी बातें बताएंगे जिनका भी एग्ज़ाम है उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा ये जानना, या फिर अगर आपके कोई टॉपिक रह रहे होंगे तो आप उन टॉपिक को अच्छे से कर लीजिएगा, फिर आपको पता भी चल जाएगा कि किस तरीके से हमें हमारी तैयारी चल रही है। अगर आप इस विश्लेषण को देखेंगे और आपको आइडिया भी लगेगा कि किस तरीके का पेपर आ रहा है। तो पहले हम ये बता देते हैं कि किस किस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे गए थे, सारे के सारे जो हमारे पार्ट थे एग्जाम में। देखिए, हिंदी में समास, कारक, संधि, पैसेज, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए थे। विलोम शब्द और पर्यायवाची शब्द, इससे रिलेटेड क्वेश्चन था। और रिमझिम बुक से रिलेटेड करके क्वेश्चन आया था। रिमझिम बुक का अभी हम सबसे बाद में बताएंगे क्योंकि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है रिमझिम बुक जो है, ठीक है। इंग्लिश में भी active, passive, direct, indirect, synonym, antonym, passage के क्वेश्चन थे, ईडियम, फ्रेजेस वगैरह, इन सबसे क्वेश्चन थे, ठीक है। आगे देखते हैं कंप्यूटर। कंप्यूटर में जो हमारे क्वेश्चन थे वो दो तो जनरल थे, तीन क्वेश्चन ऐसे थे कल के एक शिफ्ट में जिसमें शॉर्टकट कीज से रिलेटेड क्वेश्चन आ रहे हैं। मतलब शॉर्टकट कीज से रिलेटेड क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आ रहा है, बाकी जनरल क्वेश्चन आ रहे हैं वो इजी आ रहे हैं, आप कर ले जाएंगे, ठीक है। ईवीएस हमारा हाउस से रिलेटेड क्वेश्चन, जनजाति से रिलेटेड क्वेश्चन और कौन सी मिट्टी मतलब किस खेती के लिए उपयोगी होती है, अभी तक तो ऐसे कुछ क्वेश्चन देखने के लिए मिले हैं। नेशनल पार्क से रिलेटेड करके क्वेश्चन आया था, या फिर लौकी को सुखाकर कौन से वाद्य यंत्र बनाए जाते हैं, कुछ इस तरीके के क्वेश्चन आए थे कि पोलर बियर अपने शरीर को गर्म करने के लिए क्या एक्टिविटीज़ करते हैं, या फिर एक ऐसा कुछ क्वेश्चन था कि सुनीता विलियम्स जो हैं उन्होंने जो अपने अंतरिक्ष के एक्सपीरियंसेस शेयर किए थे वो कौन-कौन से थे, कुछ ऐसा क्वेश्चन था, कुछ ऐसा बताया गया है बच्चों के द्वारा। काफ़ी बच्चों ने बताए हैं ये क्वेश्चन, तभी आपको बता रहे हैं, ठीक है। मैथमेटिक्स में की बात कर लेते हैं। फिगर काउंटिंग का क्वेश्चन आपको मैथमेटिक्स में देखने के लिए मिला था, जबकि ऐसा लगता है कि ये जो टॉपिक है वो रीजनिंग का था, बट मैथमेटिक्स में आया था। हमने पहले ही आपको सीरीज करा दी थी क्योंकि हमने जो आपको ये सफलता बैच चलाया था पूरा का पूरा, जिसका उद्देश्य था अब की बार केवीएस पार करना, उससे काफ़ी रिलेट करके क्वेश्चंस आए हैं। काफ़ी नहीं मतलब काफ़ी ज़्यादा आए हैं जैसा हमें स्टूडेंट्स ने बताया। अगर आपने नहीं देखा है तो आप जाके देख लीजिए काउंटिंग का जो क्वेश्चंस हैं, काफ़ी सारे हमने पोस्ट किए हैं कंप्यूटर्स के भी, इवन हमने सारे ही पोस्ट कर दिए हैं और कुछ क्वेश्चंस हमने कराए हैं, हिंदी, कंप्यूटर, रीजनिंग वगैरह सबके कराए हैं। तो जिनसे भी बात हुई उन्होंने भी बताया कि वो काफ़ी हेल्पफुल रहा, क्योंकि उससे इजी ही आ रहा है, बट हाँ उसी तरीके का पेपर रहा है। और आप जान लीजिए कि जैसे कि जब अगर कोई एग्ज़ाम एक दिन होता है तो उसमें सेलेक्टेड चीज़ें आती हैं, और अगर वही एग्ज़ाम चार से पाँच दिन या दस बारह दिन होता है या कई शिफ्ट्स में होता है तो उन्हीं चीज़ों को घुमा घुमा कर पूछा जाता है। ये बात आपको माननी पड़ेगी और इसी से रिलेट करके अपनी जो तैयारी है उसको थोड़ा बूस्टअप करना पड़ेगा। अभी तो बताएंगे काफ़ी सारी बातें आपको, ठीक है। और सीडीपी में इजी आ रहा है, ऐसा कुछ हार्ड तो नहीं है, बट हाँ पढ़ के जाएंगे तो ही इजी लगेगा, नहीं तो कंफ्यूज हो जाएंगे। ऐसा मत कीजिए कि पढ़ाई में ढील छोड़ते जा रहे हैं, ठीक है। और मेन टॉपिक ये है सीडीपी के लिए न्यू एजुकेशन पॉलिसी, आरटीई और निपुण भारत, इससे रिलेट करके क्वेश्चन जो भी बनते हैं, और एनसीएफ 2005, इससे ही रिलेट करके कुछ क्वेश्चन होते हैं जो कंफ्यूजिंग हो सकते हैं, तो उनको आप कर लीजिए। बाकी सब जो नॉर्मल सीडीपी है वही आ रही है, बहुत ज़्यादा टिपिकल नहीं आई है अभी तक, अभी तक की बात बता रहे हैं। हो सकता है आने वाले एग्जाम में कुछ लेवल चेंज हो, तो अपनी तैयारी को तो आप उससे थोड़ा अप बनाइए। ऐसा ना हो कि इनको सुन के आप ऐसा करें कि तैयारी में कमी कर दें। बस ये बात जान लीजिए कि आज जो एग्ज़ाम आया है तो कल का एग्ज़ाम हो सकता है इससे थोड़ा अप आए या फिर ऐसे ही जो लेवल है उससे रिलेट करके आए, तो वो आपको ये बात मन में रखनी ही पड़ेगी। क्योंकि आपने जैसे सीटेट के एग्ज़ाम का भी देखा होगा, जैसे अभी ऑनलाइन होने लगा है तो उसमें आप देखते हैं ना कि चलता रहता है, आता सिलेबस से ही है, बट उसमें इतनी बातें ये बना बना के पूछते हैं, लोग की आदत होती है कि इस तरीके से ये लोग बना बना के पूछते हैं बातों को नियर बाई कर करके कर करके कर करके कि आपको लगेगा कि ये सारे ऑप्शन ठीक है या सारे ऑप्शन गलत हैं, ऐसा आपको फील हो सकता है इनके ऑप्शन बनाने के तरीके से, क्योंकि ये बनाते ऐसे हैं। देखिए पेपर ओवरऑल ईजी है, मेन बात यह है कि हमें उनमें से हम जो चीज़ें पढ़ के गए हैं सटीक पढ़ के गए हैं कि नहीं, क्योंकि ये उसी में से कुछ ऐसा गलत लिख देंगे उन्हीं ऑप्शंस में, क्योंकि ये फैक्ट रिलेटेड क्वेश्चन बहुत देते हैं। कैसे कि एक कोई क्वेश्चन लिख दिया, उसके चार पांच फैक्ट्स लिख दिए और फिर उनको उनमें एक क्वेश्चन मतलब एक फैक्ट जो है उसको नियर बाय ही रखा, जिसमें अगर आपने थोड़ी सी भी गलती करी होगी पढ़ने में या कमी करी होगी तो आप हो सकता है कि कंफ्यूज हो जाएं। बाकी इन बातों से परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ये तो सिर्फ हमारा एक्सपीरियंस है जो कि बच्चों से बात करके आपको बताया जा रहा है। इससे आपको कंफ्यूज नहीं होना है, इससे आपको सीखना है कि हाँ हम इन चीज़ों को एकदम अपने माइंड में बैठा लें कि इस चीज़ का ये होता है, इस चीज़ का ये होता है, इस चीज़ का ये होता है, ठीक है। ये चीज़ आपको माइंड में रखनी है। और बाकी आप जान लीजिए कि अब आपको करना क्या क्या है, किस किस तरीके से तैयारी करनी है या किस तरीके का अभी एग्जाम पेपर आ सकता है, ठीक है। तो इस चीज़ को आप ध्यान से सुन लीजिए।
और हाँ, आपको एक बात बताना भूल गए कि जो अगर ओवरऑल बच्चों से बात करके अगर उन्होंने जो हमें बताया, अगर हार्ड और इजी की बात कही जाए कि कौन सा टिपिकल था सेक्शन और कौन सा इजी था, तो अगर देखा जाए तो सारे सेक्शन इजी थे। बट अगर इसमें भी अगर हार्ड और इजी की बात की जाए तो जनरल नॉलेज और ईवीएस ये बच्चों को हार्ड लगा, मतलब सब ये भी इजी था बट इजी में भी तो हार्ड होता है ना। तो ये ईवीएस जो है और जनरल नॉलेज क्यों, क्यों लगा ये हार्ड, क्योंकि देखिए जनरल नॉलेज का कोई भी दायरा नहीं होता। हाँ, जनरल नॉलेज का आपको टॉपिक्स तो बताना ही भूल गए, अवार्ड से रिलेटेड करके बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं जनरल नॉलेज में। बाकी जनरल क्वेश्चन भी हैं, ऐसा नहीं है, बट अवार्ड आप कर लीजिए, जितने भी टाइप के अवार्ड मिलते हैं उसी से रिलेट करके इसी के अराउंडेड हैं सारे क्वेश्चन जो भी जो जनरल नॉलेज में पूछे गए। तो जनरल नॉलेज का कोई दायरा नहीं होता है, इसमें आपको परेशान होने की ऐसी कोई ज़रूरत नहीं है। जितना हो सके जो, हाँ, एक आध डेज का क्वेश्चन भी आ जाता है कि इस दिन कौन सा डे मनाया जाता है, तो ये भी देख लीजिए। तो जितना हो सके कोशिश कीजिए जनरल नॉलेज को बस एक बार रीड करते जाइए। जैसे कि आप रीड करते जाएंगे, जिस भी मटेरियल से आप पढ़ रहे हैं, तो आपको शायद हो सकता है कि एग्जाम में याद आ जाए। उसको लेके मत बैठिए कि आप अपने माइंड में घुसाने की कोशिश करें कि भाई ये हमें रट जाए, क्योंकि जनरल नॉलेज अक्सर ऐसे नहीं याद हो पाती है, तो थोड़ा सा इस बात का ध्यान रखिए। बाकी हाँ, और ईवीएस जो है, ईवीएस के लिए अभी बता रहे हैं आपको करना क्या है, क्योंकि ईवीएस आया ईजी है, पूरा सिलेबस में से ही है जो भी आपको बताया गया है, बट हो सकता है कि आपने उसमें से कोई चीज़ नहीं करी हो, तो इसीलिए, या फिर जिन बच्चों ने, हो सकता है उन बच्चों ने वो नहीं किया हो, तो हो सकता है उनको इसीलिए हार्ड लगा हो, क्योंकि जो चीज़ हम नहीं पढ़ के जाते हैं वही हमें हार्ड लगती है, ये बात भी आपको माननी पड़ेगी। अगर मान लीजिए जनरल नॉलेज के पेपर में अवार्ड्स के क्वेश्चन आए, अब अवार्ड किसी ने पढ़ रखे हैं या कोई ऐसे देख के आया होगा तो उसको याद आ गया होगा, जो नहीं देख के आया होगा उसको हार्ड लग रहा होगा कि भाई ये कहाँ से आ गए, इतने सारे अवार्ड क्यों आ गए, कोई और क्वेश्चन। भाई उन्होंने तो आपको सिलेबस दे दिया है, अब वो कोई भी टॉपिक में से कितने भी क्वेश्चन पूछे वो उनकी मर्जी होती है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं करना क्या क्या है हम लोग को, जिनका भी एग्जाम आने वाला है, ऐसा करना क्या है इन दो दिन का देखकर आपको बता रहे हैं। पहले तो बता दें कि एग्जाम में सारे सेक्शन किस तरीके से ओपन होंगे। पहले आपको हिंदी मिलेगा दस नंबर का, फिर दस नंबर का इंग्लिश मिलेगा, फिर आपको कंप्यूटर मिलेगा पाँच नंबर का, फिर रीजनिंग मिलेगा या आगे पीछे भी हो सकता है, फिर जनरल नॉलेज मिलेगा दस नंबर का, फिर आपको सीडीपी मिलेगा, फिर मैथमेटिक्स मिलेगा बीस नंबर का, फिर आपको हिंदी बीस नंबर का मिलेगा और फिर इंग्लिश बीस नंबर का मिलेगा, फिर ईवीएस बीस नंबर का मिलेगा।
ये पूरा ओवरऑल होता है टाइम उसमें, इसमें ऐसा कुछ नहीं है कि आप एक सेक्शन से दूसरे सेक्शन में नहीं जा सकते, कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। मोस्टली आप सब लोग को ये बात पता होगी, फिर भी बताना काम है। कुछ इस तरीके से ही वहाँ पेपर ओपन होके आ रहा है, जैसा हमने आपको पहले भी बता दिया था। बाकी हिंदी इंग्लिश के लिए क्या करना है, जो हमारा हिंदी इंग्लिश है, पहले तो आपको जो हमने सीरीज़ कराई थी सफलता बैच में, वैसे हमारे K V S P R T Hindi, K V S P R T English, इस तरीके से हमने कुछ प्लेलिस्ट बना रखी है, उसमें जो क्वेश्चन करके गए थे बच्चे या फिर हमने भी जिन क्वेश्चंस को एनालाइज किया है उससे रिलेट करके काफ़ी कुछ आ रहा है। अगर आपने वो कर लेंगे, वैसे बहुत ज़्यादा वीडियोस नहीं है उसके, अगर आप उनको कर लेंगे, क्योंकि हमने उसी में करते समय काफ़ी सारी बातें आपको बताई थी, तो उसमें अगर आपने उसको किया तो आपको पेपर शायद इजी लगेगा हिंदी और इंग्लिश का। और ईवीएस का हमने क्या कराया है, आपको पूरा का पूरा सिलेबस कवर कराया हुआ है, एक एक टॉपिक। जो हमारा बड़ा भाई वीडियो है, छोटा भाई वीडियो है, वो आप कर लीजिए, सबसे बड़ा भाई वीडियो और बड़ा भाई वीडियो ये हमने कराया हुआ है। इसमें हमने पूरा का पूरा ईवीएस इतने अच्छे से कराया है, क्वेश्चन सीरीज कराई है, ये सब KVS PRT EVS की हमारे चैनल पर प्लेलिस्ट है, वो कर लीजिए। और बाकी आप जहाँ से कर रहे हैं उन सबको भी कीजिए, ऐसा कुछ नहीं है कि आपको वही करना है जो आपको समझ आ रहा है, आप खुद समझदार हैं आपको क्या करना चाहिए क्या नहीं। बल्कि हमें लगा कि इससे क्वेश्चन आए हैं जैसा बच्चों ने बताया तो हम आपको बता रहे हैं। कुछ ईवीएस में ऐसा क्वेश्चन भी आया था जो हमने आपको पता चला कि सुनीता विलियम्स जी ने जो अपने एक्सपीरियंसेस शेयर किए थे उनमें से कौन सा एक्सपीरियंस गलत है, जो स्पेस में जब वो गई थी वो एक्सपीरियंसेस। और ये एक चैप्टर भी है ईवीएस की बुक का, ठीक है। तो ऐसे करके हमने इन्हीं जो ये ईवीएस की बुक्स थी उनका पूरा का पूरा निचोड़ करके ईवीएस के वीडियोस बना दिए थे। हर एक टॉपिक के भी अलग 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 बनाए थे, क्वेश्चंस के भी अलग अलग बनाए थे और सबसे बड़े भाई वीडियो भी बनाया था। तो उसमें सारा हमने कराया हुआ, अगर आप देखेंगे तो उन्हीं के इर्द गिर्द क्वेश्चन आ रहे हैं। बट हाँ, जो ये ऑप्शंस देते हैं उनको काफ़ी कंफ्यूजन करके देते हैं। हर एक, अगर मैंने कई सारे हिंदी में भी ऑप्शन सुने वो काफ़ी बड़े बड़े थे और काफ़ी कंफ्यूजिंग थे थोड़े थोड़े से, तो उस चीज़ का थोड़ा ध्यान रखना होगा आपको एग्जाम में जाते समय। कंसंट्रेट जो है अपना, बिल्कुल जब आप ऑप्शन पढ़ रहे होंगे एकदम ध्यान से पढ़ेंगे, ऐसा नहीं है जल्दी जल्दी में, क्योंकि बहुत नियर बाई दे रखे हैं, ठीक है। और जो क्वेश्चंस हैं वो कुछ कैसे ओपन होके आ रहे हैं, आपने भी सुना होगा ऑप्शन जो है थोड़े से कंफ्यूजिंग लग रहे थे बच्चों को। देखिए जैसे कोई क्वेश्चन है, ठीक है, उसी क्वेश्चन के अंदर उसके तीन चार फैक्ट दे दिए। जैसे मान लीजिए कि सूर्य का पर्यायवाची क्या क्या है, ठीक है, सूर्य के पर्यायवाची तो बहुत सारे होते हैं, तो तीन ऑप्शन, ऑप्शन नहीं थे, तीन फैक्ट मान लीजिए उनका, क्योंकि वो क्वेश्चन के अंदर ही थे। फिर जैसे A B, A B C, जो जैसे सूर्य के पर्यायवाची उन्होंने दिए थे, अभी याद आया, सविता और सतीश और रवि, ऐसे करके थे, ठीक है।
तो इनमें से उन्होंने कहा ए और B, B C, B A B C या इनमें से कोई नहीं, कुछ इस तरीके से था, ये कोई ऑप्शन नहीं है। फिर इसके बाद ऑप्शन थे एग्जाम में, ए, ए में था पहला, फिर बी में था तीसरा, सी में था चौथा और डी में था दूसरा। तो इस तरीके से वो भी ऊपर नीचे थे। तो समझ लीजिए एक क्वेश्चन है, फिर उसके फैक्ट्स हैं, फिर उसके ऑप्शन है, फिर टिक करने के लिए उसके नीचे अलग ऑप्शन दिए हुए हैं जिसमें आपको टिक करना है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। वैसे इसमें कोई कन्फ्यूजन होने वाली बात नहीं है, आप जाएंगे तो आपको वैसे भी समझ आ जाएगा। पता चला है तो बताना हमारा काम है, पहले से अवेयर रहेंगे तो उस समय ये चीज़ें आपको प्रभावित नहीं करेंगी आपके एग्जाम में। बस इतनी सी बात है इसको बताने की कि पहले से अगर हमें कुछ चीज़ पता चल गई है तो हम तो इसीलिए ही हैं कि आपको हर एक चीज़ बताएं जो कि हमें लगती है कि आपको बतानी चाहिए। देखिए पेपर कैसे अटैम्प्ट कीजिए, थोड़ा सा आपको इस चीज़ का भी बता देते हैं। वैसे आप खुद समझदार हैं, मुझे पता है, हम अच्छे से जानते हैं कि आप जो करके आएंगे अच्छे से करके आएंगे। सिर्फ ये हमारा कुछ एक्सपीरियंसेस है बच्चों के साथ जो हमने बताया था और उन्होंने इसको काफ़ी कारगर भी बताया। बाकी इसको सुनने के बाद अगर आपको अच्छा लगे तो कीजिएगा, नहीं तो अपने हिसाब से जो आपको लगे वो कीजिएगा। देखिए जो हमने बताया था उन्होंने कैसे किया, पहले उन्होंने मैथ्स को अटेम्प्ट किया, ठीक है, फिर उन्होंने रीजनिंग को अटेम्प्ट किया, फिर कंप्यूटर जनरल नॉलेज और sorry computer general knowledge, reasoning, maths, ये सारे एक साथ कर लिए जो कि हमारे छोटे छोटे थे, जिसमें पाँच पाँच क्वेश्चन हैं, टेन, टेन क्वेश्चन हमारे जनरल नॉलेज के थे, ठीक है। और इसके बाद फिर उन्होंने क्या किया, इसके बाद वो गए हमारा सीडीपी करने, सीडीपी के क्वेश्चन किए साठ के साठ अच्छे तरीके से। फिर उसके बाद उन्होंने किए इंग्लिश के क्वेश्चन फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट दोनों के। फिर उसके बाद उन्होंने हिंदी के फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट दोनों के क्वेश्चन किए, फिर ईवीएस के क्वेश्चन किए। फिर ईवीएस के क्वेश्चन करने के बाद उनके पास जो टाइम बचा था लगभग 40 मिनट्स का टाइम बचा था। 40 मिनट्स के टाइम में जो भी उनको कन्फ्यूजन पहले क्वेश्चंस में लगा था, अब देखिए कन्फ्यूजन वाला कैसे करना है। एक बात जान लीजिए, जैसे कि आप मान लीजिए मैथमेटिक्स का पेपर पहले सॉल्व करने बैठे, ठीक है, मैथमेटिक्स का किया, अब आपको लगता है कि ये क्वेश्चन काफ़ी अटक रहा है या आपके माइंड में ये चीज़ है कि हाँ इसका नियर बाई आंसर ये हो सकता है या फिर ये हम बाद में कर लेंगे, तो आपको क्या करना है, पहले तो कोई भी क्वेश्चन जो भी जो सेक्शन अटेम्प्ट कर रहे हैं उसमें कोई भी बिना टिक किए तो बिल्कुल छोड़ना नहीं है। हो सकता है उन जिनसे हमने बात की है उनका टाइम बच गया था, हो सकता है कि किन्हीं बच्चों का, आप में से किन्हीं बच्चों का टाइम ना बचे, हो जाता, फिर भी ये सिर्फ पॉसिबिलिटीज़ हैं, इसमें आप कुछ ऐसे माइंड मत कीजिएगा कि उनका टाइम बच गया था तो फिर उन्होंने क्या किया, वो फिर से उस पर चले गए। पर इसको करना कैसे है, देखिए जैसे आप मैथ का क्वेश्चन कर रहे हैं, ठीक है, आपको लग रहा है कि ये क्वेश्चन आपको अभी परेशान कर रहा है, या तो आप क्या करेंगे, उस पर तुरंत की तुरंत कोई भी आपको आंसर जो भी लगेगा लॉजिकली आप उस पर टिक कर देंगे, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग तो है नहीं, ठीक है। आपने वो टिक कर दिया क्वेश्चन, फिर आपने उसको एज ए फ्लैग सेट कर दिया, तो वो फ्लैग बनता हुआ चला जाएगा और आपका क्वेश्चन अटेम्प्ट भी हो जाएगा। बाई चांस अगर आपके पास टाइम नहीं बचेगा तो एटलीस्ट जो आपने, जो भी आपने लॉजिक लगा के उसका आंसर लगाया है, क्या पता वो सही ही बैठ जाए, और अगर आप वहाँ पे नहीं भी लौट कर आ पाए तो वो एटलीस्ट आपके माइंड में ये तो नहीं रहेगा कि मैंने वो टिक नहीं किया, टिक कराते तो वो हो सकता है वो आंसर ठीक ही होता है। जैसे आपके पास टाइम बचेगा फिर आप मैथ के सेक्शन पे आएंगे, जो जो आपने फ्लैग लगाए हैं उनको करेंगे, जो आपने हिंदी में फ्लैग लगाए थे उनको फिर से देख लेंगे, लगता है कि आपने वो ठीक लगाया तो उसी को रहने देंगे, नहीं तो थोड़ा सोच के उनको अगर आपको लगता है उनको ठीक करेंगे। तो टिक करते जाइए, जो भी लगता है उस पर फ्लैग भी लगाते जाइए, क्योंकि ऐसा हो जाता है अगर बाद में आपका कम टाइम बचा, अगर मान लीजिए आपका कम टाइम बचा तो आपको ये चीज़ बिल्कुल ध्यान ही नहीं रहेगी कि वो क्वेश्चन कौन से नंबर पे था जिसमें कि आपको कन्फ्यूजन था। इससे क्या होगा, फ्लैग वाले क्वेश्चंस पे आप पहले जाएंगे, फिर बाकी जो आपको लगा था कि ये ठीक है तो उनको एक बार बस देख लेंगे अगर टाइम उतना होगा, अगर टाइम ज़्यादा नहीं होगा तो फ्लैग वाले क्वेश्चंस पे चले जाना, उनको सही करना। कोशिश करना कि टाइम तीस मिनट का लास्ट में बचा लो, क्योंकि पेपर अभी तक तो ऐसा ही आया है कि आप पहले पूरा अटेम्प्ट कर दें, बाकी आपकी मर्जी है, ये पूरा आप पे डिपेंड करता है कि आप कौन सा सेक्शन पहले अटेम्प्ट करते हैं। ये सिर्फ एक एक्सपीरियंस था जो कि हम हमें लगा कि आपको बताना चाहिए, क्योंकि ऐसा हो जाता है, क्योंकि हिंदी वगैरह तो हम बाद में आराम से कर लेते हैं, अगर मैथ का सेक्शन या रीजनिंग का सेक्शन हमने बाद के लिए छोड़ दिया और हो सकता है आपके पेपर में काफ़ी ऐसे क्वेश्चन आ गए लेंदी से, तो बाद में जो है आपका जो मतलब करने की जो स्पीड है वो थोड़ी तेज़ तो होगी, बट आप ना हड़बड़ाहट में गलत करने के चांसेस हो सकते हैं, ठीक है। मैथ में देखिए, मैथ के कुछ टॉपिक हम आपको बता रहे हैं। एक तो रोमन नंबर पढ़ लीजिए, फलक शीट्स इससे रिलेटेड करके क्वेश्चन भी देखने के लिए मिला है, इसके क्वेश्चन पढ़ लीजिए, क्योंकि रोमन नंबर ऐसा होता है कि हमको लगता है कि आता है, बट कभी कभी काफ़ी कन्फ्यूजन हो जाता है क्योंकि डेली बेसिस पे ये यूज़ नहीं होते हैं। यूनिट कन्वर्जन के जैसे मीटर में सेंटीमीटर में चेंज करना, ठीक है, जितने भी चेंजेस हैं वो सारे कर लीजिए। ऐसे क्वेश्चन आए थे मैथ्स के एग्जाम में, जैसा अभी साथ के साथ मुझे पता चलता जा रहा है, ठीक है। और बाकी आपको बता दें, हाँ अब आपको हिंदी का बताते हैं रिमझिम के लिए आपको क्या करना है। एक ऐप है C B S E N C E R T book करके, कोई भी ऐप आप देखिए जिसमें सी बी एस ई की सारी बुक्स हो, उसमें फर्स्ट से लेके फिफ्थ तक की जो झिलमिल बुक है उसमें बहुत छोटी-छोटी कहानियाँ, आपको बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा, एक से डेढ़ घंटा लगेगा। उनको पढ़ते जाइए सरसरी निगाह से, बहुत छोटी-छोटी हैं। फिर आपके जो क्वेश्चन आएंगे, क्योंकि क्वेश्चन कैसे आ रहे थे कि ये जो जो लाइंस हैं वो रिमझिम किताब की कौन से चैप्टर से ली गई हैं, या फिर कोई पैरा दे दिया और उसमें से पूछा गया कि ये क्या बताता है, या फिर कोई लाइन दे दी गई कि उसने वहाँ पर क्या देखा था इस कहानी में, ऐसा करके कुछ क्वेश्चन आ रहा है। तो रिमझिम की, क्योंकि देखिए फर्स्ट से फिफ्थ तक के टीचर का ये एग्जाम है तो उनको भी एक उम्मीद होती है कि आपको जो फर्स्ट से फिफ्थ तक की जो किताबों की कहानियाँ वगैरह हैं वो आपको आनी चाहिए और आनी भी चाहिए, इसमें कोई बुराई नहीं है अगर उन्होंने दे भी दी है तो। तो फर्स्ट से फिफ्थ तक की आप रिमझिम बुक देख लीजिए, वो आपको ऑनलाइन मिल जाएगी किसी भी ऐप में जाकर, और बहुत छोटी छोटी कहानियाँ हैं। कल तो जैसा बताया था जो मैंने चेक की हैं कहानियाँ वो थर्ड क्लास की रिमझिम से आई थी। हो सकता है आपके में भी थर्ड क्लास की रिमझिम से आए या फिफ्थ की से आए या फर्स्ट की से आए या फोर्थ की से आए, कोई भी आ सकती हैं। बहुत ईजी होती हैं बट पढ़ी नहीं होती हैं, तो फिर वही चीज़ हो जाती है, तुक्के वाली बात हो जाती है। अगर हमें पता चल गया है तो हमें कर भी लेना चाहिए, ठीक है। और ईवीएस के लिए आपने हमने जो वीडियो बनाए हैं वो आप, आप उनको कर लीजिए, आप जहाँ से पढ़ रहे हैं वो भी पढ़िए, कोई बात नहीं है, सब अच्छा ही आपके साथ होगा। और बाकी हाँ, जब आप उस ऐप में जाएंगे आपको ई एन करके सेक्शन मिलेगा जिसमें आपको हिंदी की बुक मिलेगी, वहाँ पे फर्स्ट से फिफ्थ की ईवीएस की भी बुक होंगी। तो वहाँ पे बहुत छोटे-छोटे चैप्टर्स हैं, आप उनको बस जल्दी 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 अगर आपके पास टाइम है पढ़ सकते हैं। जिनके पास टाइम है, जिनके पास नहीं टाइम है, जो ईवीएस के वीडियोज़ हैं हमारे उनको देख लीजिए। हमने वैसे उन्हीं, उन्हीं में से वो जो वीडियोज़ हैं वो उन्हीं में से देखकर बनाए हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग। मतलब ईवीएस का जो पेपर है वो कंफ्यूजिंग उसको लग सकता है जिसने पढ़ाई नहीं की होगी। पढ़ाई नहीं की होगी मतलब जो उसके फैक्ट्स हैं। देखिए जो ईवीएस का पेपर है कंफ्यूजिंग इसलिए लग रहा है क्योंकि ईवीएस के फैक्ट्स जो हैं वो काफ़ी नियर बाय करके आ रहे हैं। ये लोग ऐसे ही देते हैं, आप सीटेट का एग्जाम देकर आए होंगे तो आपको भी पता होगा ये बात, सीटेट के एग्जाम में भी ये लोग ऐसे ही देते हैं, काफ़ी सारे फैक्ट्स देते हैं, फिर उनमें कुछ नियर बाई से गलत कर देते हैं, ये सारे सही भी हो सकते हैं। तो मेन बात ईवीएस फैक्चुअल होता है, फैक्ट्स पे रिलेट करके काफ़ी क्वेश्चन दे रहे हैं, बिल्कुल सीधे क्वेश्चन नहीं दे रहे हैं। तो आपको क्या करना है, टाइम नहीं है, जाके बड़े भाई वीडियोस देखिए, वो बहुत महत्वपूर्ण है। इसीलिए हमने उन वीडियोस का नाम ही बड़ा भाई रखा था, क्योंकि हमें लगा ही था कि हो सकता है कि इस तरीके के कुछ क्वेश्चन आए। वो लगते तो हैं ही, इनमें कुछ नहीं है, बट कुछ नहीं है का मीनिंग ये है कि अगर हम नहीं पढ़ के जाते हैं और वही नियर बाई से गलत दे देते हैं तो उनमें ही हमें कन्फ्यूजन हो जाता है। तो ये हमारा ये हो गया। आप हिंदी में एक चीज़ कर लीजिए कि जो टाइप होते हैं काल के, संदिग्ध भूतकाल, आसन्न भूतकाल, हेतु मद हेतु भूतकाल, इस तरीके के भी देख लीजिए। हो सकता है जैसा कि अभी शिफ्ट आगे बढ़ती जाए तो इनका दायरा बढ़ता जाए, क्योंकि देखिए इन्होंने क्या किया है, मुझे जैसा लग रहा है अभी तक विश्लेषण करके हमारी टीम को भी ऐसा लगा कि इन्होंने टॉपिक्स तो बहुत सारे दिए हैं सिलेबस में, तो कुछ टॉपिक्स से जो क्वेश्चन है वो किसी शिफ्ट में पूछ रहे हैं, कुछ टॉपिक से जो क्वेश्चन है वो किसी शिफ्ट में पूछ रहे हैं और किसी में मिक्स करके पूछ रहे हैं। तो इस तरीके से ये लोग फॉलो कर रहे हैं पैटर्न को। सारे टॉपिक में से सभी में से क्वेश्चन नहीं पूछे जा रहे हैं। तो सारे टॉपिक आप कर लीजिए, किसी में किसी में से आएगा, किसी में किसी में से भी आएगा। तो सब कुछ कर डालिए, जैसे मैथ में घन घना आप कोई भी मत छोड़िए, सारे के सारे क्वेश्चंस करिए अच्छे से, जो भी उसमें टॉपिक दिया गया है। काउंटिंग का लग रहा था लोगों को कि काउंटिंग का नहीं आएगा, बट जो हमने काउंटिंग का कराया था उससे रिलेट करके कल से क्वेश्चन आना स्टार्ट हो गया है। तो जितने भी हमने वीडियोस बनाए सफलता बैच के, सारे कर लीजिए, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाले हैं। आप अगर हिंदी इंग्लिश के कुछ वीडियोज़ हैं जिसमें हमने क्वेश्चंस कराए हैं, और कंप्यूटर्स के भी, कंप्यूटर के काफ़ी सारे वीडियोज़ हैं, मैथ्स के काफ़ी सारे वीडियोज़ हैं। अगर आप सफलता बैच का पूरा सीरीज़ देखेंगे ना तो आपको वो पेपर जाके काफ़ी ईजी लगेगा। बाकी आपको जो अपने से लगता है इन बातों को सुनने के बाद, या कहीं भी आप सुन रहे होंगे तो आप उन बातों को देखिए कि आपको क्या कमी लग रही है अपनी तैयारी में, क्योंकि जो भी अपनी कमियां हैं उनसे सीख कर ही आपको कुछ अच्छा कर पाएंगे। बाकी आपकी तैयारी अगर अच्छी चल रही है बहुत अच्छी बात है, ये सब आपने कर लिया है बहुत अच्छी बात है। अगर जिनके लिए भी अगर ये चीज़ें हो सकता है कि नहीं हुई हो तो उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। अगर आपने कर लिया है तो अच्छा ही है, अगर नहीं किया है तो कीजिए जाकर। और ये जो शिक्षक बनने का उत्सव जो है, ये शिक्षक बनने का, इसको हम उत्सव ही बोलेंगे क्योंकि हमारे देश के कोने-कोने से इस जो एग्ज़ाम में, इस परीक्षा में लोग शामिल हो रहे हैं पूरे अच्छे तरीके से, सभी लोग अच्छे से करके आ रहे हैं, आप भी अच्छे से करके आएंगे। इसको अच्छे से करके आइए, इसको अच्छे से मनाइए। अच्छे से मनाइए का मतलब ये है, जो भी आपको लगता है कि भाई जो भी आपको पता चल जाता है उसमें कंफ्यूज मत होइए, उसको ये सोचिए कि ये हमारी कमी थी, चलो हमने ये नहीं किया था, हम इसको कर लेते हैं और अपना एग्ज़ाम अच्छे से करके आएंगे। और आप क्या करेंगे, ये सब चीज़ें अगर अच्छे से कर लेंगे, आप देखिए कल जब आप एग्ज़ाम देने जाएंगे आप निश्चित ही हमें बताएंगे आकर कि हाँ हमारे लिए ये चीज़ काफ़ी हेल्पफुल रही जो हमने आपको बताई। बाकी पूरा का पूरा ये आपकी समझ पर डिपेंड है, आपको जो भी अच्छा लगता है आप वो फॉलो कर सकते हैं। ऐसा कुछ भी नहीं है कि जो हमने बताया है कि आप उसी को ही फॉलो करें। बताना हमारा काम था आपको, आप एक शिक्षक बनने जा रहे हैं, आप एक जो हमारे देश की देश की भविष्य की नींव है उसको रखने जा रहे हैं, तो आप खुद इतने समझदार होंगे कि आपको क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। हमको तो जो लगता है हम आपको बताते चले जाते हैं, क्योंकि हमें बिल्कुल ये है कि आपके लिए कोई कमी ना छूटे आपके एग्जाम में, और आप KVS में शिक्षक बने और हमारे देश का जो भविष्य है उसकी नींव रखें, और ऐसी नींव रखें कि उसको कोई हिला ना सके, क्योंकि शिक्षक जो होता है, जो हमारे देश का भविष्य होता है, उसका आईना होता है। और आप जैसे लोग जब शिक्षक बनेंगे ना इस देश में, तो निश्चित ही जो हमारे देश का जो भविष्य है वो बहुत मजबूत होगा, और जो ये मतलब जो हमारे देश के जो बच्चे होंगे ना वो बहुत अच्छा करके निकलेंगे जब आप जैसे लोग शिक्षक बनेंगे और देश निर्माण में अपना योगदान देंगे। सब इसको अच्छे से एंजॉय कीजिए। एंजॉय करने का मतलब पढ़ाई को अपना एक टारगेट बना लीजिए, जो भी पता चल रहा है ये चीज़ें काफ़ी हेल्पफुल रहती हैं। हो सकता है कि आपके एग्ज़ाम में इसी से रिलेट करके कुछ चीज़ें आ जाएं और जो भी हमें लगेगा ना हम आपको बताते जाएंगे। और जो भी हमारा वीडियो हो उसका फर्स्ट कमेंट देख लिया करिए, क्योंकि हो सकता है कभी-कभी वीडियो बनाते समय कुछ बातें रह जाती हैं बताने से, तो हम आपको फर्स्ट कमेंट में पिन कर देते हैं। तो ये जो वीडियो है ये काफ़ी लंबा हो चुका है, इसको यहीं पे एंड करना पड़ेगा। जो भी बातें हमें लगी दो दिन का जो हमने रियलाइज़ किया तो वो हमने आपको इस वीडियो में बताई हैं। हो सकता है कि आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहे हैं ये सारी चीज़ें। बाकी कुछ हार्ड नहीं है, आपकी समझ के ऊपर है। ईवीएस का हमने बता दिया, हिंदी का हमने बता दिया, जनरल नॉलेज का हमने बता दिया, बाकी मैथमेटिक्स वगैरह सब चीज़ हमने कराई हुई है, ऐसा कुछ नहीं है। सीडीपी ईजी है सब कुछ, ऐसा कुछ भी नहीं है कि कोई चीज़ हार्ड है। बस पढ़ते जाइए, करते जाइए और अपने टारगेट को अचीव कीजिए, रुकिए मत जब तक अपने टारगेट को अचीव ना कर लें। तो ये जो वीडियो है ये था हमारा केवीएस का कुछ विश्लेषण, जो हमें पता चला, जो हमें लगा कि आपको बताना चाहिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो या हमारी बातें कुछ काम की लगी हो या हमारे चैनल के कंटेंट आपको हेल्पफुल लगते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और शिक्षक बनकर आइए और अपने देश का जो ये भविष्य निर्माण का जो काम है उसमें भागीदार बनिए और क्या कीजिए और अपने टारगेट को अचीव कीजिए, एक दूसरे की सहायता कीजिए, पीछे मत हटिए, शिक्षक बनिए, शिक्षक बनकर आइए, देश का भविष्य का निर्माण कीजिए। तो हम इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं और आप तो पढ़ते ही रहेंगे, आपके लिए ऑल द बेस्ट। तो हम चलते हैं, आप अपनी पढ़ाई को जारी रखिए, हमारे साथ बने रहिए। जय हिंद, जय भारत।